Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी देखो उच्च शिक्षा जो मध्य प्रदेश के शासन की बात करने वाले हैं, तो 2020 और 2021 के सिलेबस जो है आपका वो तो आपको पता होगा, लेकिन मैं आपको यहां बताने वाला हूं 2022 में आने वाला क्वेश्चन, मतलब कि आज के पेपर में जो क्वेश्चन आ रहे हैं आज, मतलब जान रहे हो आज का जो दो बजे से पेपर है, कौन कौन से क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कौन सा पढ़ना चाहिए, आप देख सकते हो। इसमें आपका 40 नंबर का पेपर होगा, ठीक है। और अधिकतम यहां बोल रहा है मैक्सिमम मतलब 40 से, मतलब थ्योरी जो होगी आपकी वो 40 नंबर की होगी। फर्स्ट पेपर 40 नंबर का था तो वही है। तो यहां मैं आपको दिखा देने वाला हूं, यहां ध्यान से देख लीजिएगा। यूनिट नंबर हमें एक में क्या क्या पढ़ना है। अभी अभी देखो टाइम है आपके पास में दो घंटे है, अब दो घंटे में आपको क्या क्या पढ़ना है। देखो यहां बस आप ये देख लेना, ज्यादा मैं क्वेश्चन नहीं कहूंगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट जो चीज है वो होता है पारिस्थितिकी तंत्र, मतलब कि आपको इकोसिस्टम किसे कहते हैं, इकोसिस्टम के बारे में पढ़ लेना, सबसे बड़ी बात तो ये है, ठीक है। उसके बाद में आपको यहां देखो, यहां यहां कुछ नहीं पढ़ना, ये कुछ मत पढ़ना फालतू वाली, ठीक है। और यहां देखो पढ़ना पड़ेगा आपको, देखो फूड चैन किसे कहते हैं, फूड चैन के बारे में पढ़ लेना। फूड वेब क्या होता है आप इसको पढ़ लेना, फूड वेब देखो याद रखना मैं जो आपको बता रहा हूं, देखो खाद्य श्रृंखला जिसे कहते हैं और खाद्य जाल क्या होता है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बार बार आपसे पूछता है। वही बात की जाए, आप देख सकते हो मैं यहाँ जो भी हटाने की चीज है उसको हटा रहा हूं। और आप यहां देखो पैरामिंड क्या होता है, पिरामिड से बोलते हैं, पिरामिड को आप पढ़ेंगे। पिरामिड के बारे में ऊर्जा प्रवाह, ऊर्जा प्रवाह हो सके ऊर्जा प्रवाह पढ़ लेना। और जैव भूमिके रसायन चक्र जो होते हैं जैसे कि गैसीय, द्रव अवस्थीय, और देखो कार्बन चक्र सबसे इंपोर्टेंट रहेगा आपका, कार्बन चक्र और नाइट्रोजन चक्र, ये दो चक्र को पढ़ेंगे आप। कार्बन साइकिल क्या होता है और नाइट्रोजन साइकिल क्या होता है, आप दोनों साइकिलों को पढ़ लेना, ज्यादा कुछ नहीं देखना है यहाँ, ठीक है। और आपको क्या देखना है इसमें, इकोसिस्टम क्या होता है, इकोसिस्टम के बारे में देख लेना है, जिसकी संरचना आती है आपको बनाने के लिए, मतलब कि ऐसे तरीके बनाता है, यहाँ पौधा, यहाँ पौधा लगे होते हैं, यहाँ जीव जंतु होते हैं, जीव जंतु ऑक्सीजन को, मतलब पौधे ऑक्सीजन को छोड़ते हैं तो जीव जंतु कार्बन डाइऑक्साइड के तरीके से वो साइकिल होता है, इकोसिस्टम पूरा बनाएंगे। बस इसमें कितने क्वेश्चन, एक देखो खाद्य जाल, खाद्य श्रृंखला, नाइट्रोजन चक्र, कार्बन चक्र और पैरामिंट, बस इतना पढ़ना है यहाँ। बाकी और इकोसिस्टम क्या होता है उसके बारे में आपको देख लेना है। चार, दो से तीन, मतलब तीन से चार क्वेश्चन यहाँ हो गए, बस इतना पढ़ना है फर्स्ट यूनिट में। सेकंड यूनिट में तुम्हें क्या क्या पढ़ना है, देखो इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा, यहाँ देखो जो हटाने का है मैं उसको हटा देता हूं। इसमें आपको देखो जल अनुकू अनुकूलन क्या होता है, जल अनुकूलन को आप पढ़ेंगे। जल अनुकूलन के अंदर दो आता है, जलोद्व और एक होता है मरुद्व, इन दोनों के बारे में आप पढ़ेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। इसके दो भाग होते हैं, दोनों भाग को पढ़ लेना, मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में आता है प्रकाशीय अनुकूलन को आ, हो सके तो प्रकाशीय अनुकूलन और पढ़ लेना। देखो जल अनुकूलन हो गया और प्रकाशीय अनुकूलन, इसके भी दो भाग यहाँ दिए गए हैं, एक प्रकाश रंगी और दूसरा है छाया रंगी, ठीक है। ये दोनों को आप पढ़ लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और उसके बाद में आपको यहां से कुछ और देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यूनिट नंबर टू में बस इतना ही पढ़िएगा। पादप अनुक्रमण क्या होता है, ठीक है, हो सके तो पादप अनुक्रमण के पढ़ लेना, पादप अनुक्रमण क्या होता है, बस ये तीन क्वेश्चन इसमें आपको देख लेना है। देखो ये क्वेश्चन आपको पढ़ के चले जाना है, और जब भी ये क्वेश्चन आपके बने, आप एक बार पढ़े होंगे तो आप बना बना के करके आओगे इस क्वेश्चन को बड़े आराम से। यूनिट नंबर तीन में आपको क्या करना है, देखो यहाँ आपको तीन क्वेश्चन यहाँ हो गए, एक क्वेश्चन ये, दो और एक तीन, तीस क्वेश्चन इसमें, तीन क्वेश्चन इसमें, तीन उसमें, छह क्वेश्चन हो गए टोटल।
दो यूनिट। अब देखो यहाँ यूनिट नंबर थ्री में देखेंगे, यूनिट नंबर थ्री में हमें देखना है जैविक विविधता। आपसे पूछता है कि जीवों में पाए जाने वाली विभिन्नता को जैविक विविधता कहते हैं, मतलब जीवों में जो भिन्नता पाई जाती है। और जनसंख्या परिस्थिति, मतलब कि जनसंख्या विस्फोट के ऊपर एक क्वेश्चन आता है। अब यहाँ मैं आपको बता रहा हूँ, देखो यहाँ बोलते हैं जन्म दर किसे कहते हैं, मृत्यु दर किसे कहते हैं, ये आप क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। और सामुदायिक परिस्थिति क्या होती है, देखो सामुदायिक परिस्थिति क्या होती है, मतलब समूह में जो रहते हैं, ठीक है। और देखो जैविक विविधता के बारे में देखो आपसे पूछा गया, आधारभूत परिकल्पना जो दीजिए उसकी परिभाषा, तो जैविक विविधता के बारे में आप पढ़ के जाएंगे। जैविक विविधता क्या होता है, जीवों में पाई जाने वाली विभिन्नता को जैविक विभिन्नता बोलते हैं, उसके बारे में आप देखेंगे। और यहाँ देखो वह संरक्षण के बारे में, और जैव मंडल संचालन क्या होता है इसको छोड़ेंगे। राष्ट्रीय उद्यान इज मोस्ट इंपोर्टेंट है, तो राष्ट्रीय उद्यान नेशनल जो कह सकते हैं नेशनल पार्क जो होते हैं, नेशनल पार्क को आप पढ़ के जाएंगे। रेड डाटा बुक जो होता है, जिसे हम रेड डाटा बुक बोलते हैं, तो आप इसको पढ़ेंगे। बस ये था खतरे जाति जिसे कहते हैं ना, खतरे में जो प्रजातियां होती है वो कौन कौन सी, तो रेड डाटा बुक के अंतर्गत रखी जाती है। तो आप ये पढ़ेंगे रेड डाटा बुक क्या होता है, खाद्य उद्यान के बारे में पढ़ेंगे। और मध्य प्रदेश के जो अभ्यारण्य है, मध्य प्रदेश एमपी के जो एमपी के नेशनल पार्क है, और देखो एमपी के है, और जो और जो राष्ट्रीय कह सकते हैं जो जो मध्य प्रदेश में जो अभ्यारण्य है उनको पढ़ेंगे। बस इतना क्वेश्चन, यहां से भी आपको दो से तीन क्वेश्चन देखना है, ज्यादा नहीं है। एक जैविक विविधता किसे कहते हैं, सामुदायिक परिस्थिति क्या होती है, जन्म दर और मृत्यु दर ये शॉर्ट में आपसे पूछेगा, और मध्य प्रदेश के अभ्यारण्य और राष्ट्रीय राष्ट्रीय उद्यान के बारे में, और रेड रेड डाटा बुक के बारे में। बाकी यहाँ हम लोग कुछ नहीं पढ़ेंगे, कुछ देखने की जरूरत नहीं है। मैं आपसे बोल रहा हूँ, जो बता रहा हूँ उतना पढ़ लीजिए। यही क्वेश्चन पेपर में छप रहे हैं, इस बात को याद रखना। जो आपके दो बजे से पेपर होने वाला है, दो तीन बजे से जो भी है वो आपका, ठीक है। अब यहाँ ध्यान रखो सेकंड शिफ्ट में जो पेपर होने वाला है। अब यूनिट नंबर फोर में चले जाओ। यूनिट नंबर फोर में हमें क्या क्या पढ़ना है, मृदा के बारे में, प्रदूषण के बारे में कौन कौन सा पढ़ोगे, तो मृदा परिच्छेदकता किसे कहते हैं आप ये पढ़ेंगे, ठीक है। सॉइल फॉर्मेशन, सॉइल का निर्माण कैसे हो, मृदा का निर्माण कैसे होता है, देखो सॉइल फॉर्मेशन किस तरीके से होता है, डिपनमेंट सॉइल, देखो सॉइल प्रोफाइल प्रोफाइल के बारे में पढ़ेंगे। और देखो मृदा का वर्गीकरण, मतलब मृदा का वर्गीकरण मतलब वही वर्गीकरण कैसे कैसे मृदा को आठ भागों में, आठ भाग होते हैं ना मृदा के प्रकार होते हैं, तो वही वर्गीकरण उस वही आपको बताना है, ठीक है। वही होता है वर्गीकरण, मतलब प्रकार कितने होते हैं मृदा के, तो कहाँ काली मृदा कहाँ पाई जाती है, लाल मृदा कहाँ पाई जाती है, वो चीज। अब देखो प्रदूषण किसे कहते हैं, सबसे ज्यादा प्रदूषण जो आप याद करेंगे वो देखो प्रदूषण का कारण क्या होता है, कारण क्या होता है और किस तरीके से नियंत्रण किए जाते हैं, ठीक है। अब ये देखेंगे प्रदूषण, आप जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, इसको पढ़ लेना, ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस इतना आता है। उसके बाद में आता है एक अम्ल वर्षा, अम्ल वर्षा को पढ़ लेना, अम्ल वर्षा क्या होती है और ओजोन छिद्र होने का कारण क्या होता है। ओजोन ओजोन परत होती है ना, ओजोन पत्र छिद्र कैसे हो रही है, मतलब कि उसमें छेद कैसे हो रहा है, तो वो चीज हम देखेंगे। और बाकी हम यहाँ पर कुछ और नहीं देखेंगे, बाकी हम यहाँ पर कुछ और नहीं देखेंगे, बाकी कुछ नहीं देखना, जो मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ बस इतना पढ़ लेना है। मृदा का निर्माण कैसे होता है, मृदा के प्रकार, परिच्छेदकता और मृदा का वर्गीकरण, मतलब कि कितने प्रकार की होती है। और प्रदूषण हम पढ़ेंगे, प्रदूषण का कारण का नियंत्रण कैसे करेंगे, जलवायु देखो और अम्ल वर्षा, ओजोन परत क्या होती है, ये चीज, बाकी कुछ नहीं देखने वाले। और पांचवी यूनिट में हम देखेंगे कम से कम तीन से चार क्वेश्चन ये देख लेना है, मतलब पढ़ के चले जाएंगे ना तो बना बना के लिखाओगे और बहुत अच्छे नंबर लाओगे आप। मैं आपसे बोल रहा हूँ कि नब्बे परसेंट प्लस आपका मिलने वाली है, आपको कोई फेल करने वाला नहीं है जिन क्वेश्चनों को आप पढ़ लेते हो। यहाँ देखो पादप भौतिकी के बारे में पढ़ेंगे, पांचवी यूनिट में क्या पढ़ने वाले हैं कि भारत में पादप भूगोल क्षेत्र के बारे में और मध्य प्रदेश के वास्तविक प्रकार यहाँ बोला गया है, उनकी परिभाषाएं और भूस्रोत प्रबंध क्या होते हैं, जल आर्द्र भूमि प्रबंध। देखो यहाँ देखो जल और आर्द्र भूमि जो स्रोत है प्रबंधन के वो देख लेना, और बाकी इसमें कुछ और देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ देख लेना कि प्राकृतिक प्राकृतिक स्रोत कौन कौन से हैं, प्राकृतिक स्रोत संसल जो कह सकते हैं संरक्षण और प्रबंधन के प्राकृतिक स्रोत कौन कौन से हैं, मतलब हम जो भी है प्लांटों के लिए प्राकृतिक स्रोत के बारे में देख लेंगे। और एक क्वेश्चन ये देख लेना भारत के पादप भूगोल क्षेत्र के बारे में, ये लॉन्ग में क्वेश्चन बनेगा, बस ज्यादा नहीं बनेगा, लॉन्ग में क्वेश्चन बनेगा, आप पढ़ो तो पढ़ लेना। बाकी चारों यूनिट के ऊपर के जो क्वेश्चन है उतना ही आप पढ़ के चले जाते हो तो आप अच्छे नंबर से पास हो जाओगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, बस इतना पढ़ के चले जाओ। और हाँ, जैसे ही आपका पेपर हो जाए तो पेपर की पीडीएफ बनाकर या फिर हमारा पिक मतलब फोटो उसको खींचकर हमारे व्हाट्सएप नंबर पर आप सेंड करेंगे। व्हाट्सएप नंबर seven zero three seven three two three two seven eight और थ्री एट, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। आप यहाँ तुरंत मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिए और ये आप अच्छी तरीके से देख लीजिए। कोई दिक्कत तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, और इस नंबर पर आपका जो भी पेपर हो जाए उस पेपर को सेंड कर देना है, ठीक है। Thank you for watching video, bye bye.